डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो का टॉपिक है एक्सरसाइज टू ई और क्लास सिक्स। अब इसमें हमें जो करना है वो है डिविजिबिलिटी चेक। और divisibility चेक किस किस का? Two, three, four and five का। तो साथ के साथ हम रूल भी सीखेंगे। तो पहले हम टू का रूल देखते हैं कि टू से डिविजिबल चेक करने के लिए क्या करना होता है। तो आपको सिंपल याद रखना है, जिन वर्ड्स के लास्ट में या फिर यूनिट प्लेस पे ज़ीरो, टू, फोर, सिक्स और एट होता है वो टू से डिविजिबल हो जाते हैं। तो हमें सिर्फ ये चेक करना है कि फर्स्ट सम में किस किस के पीछे ज़ीरो है, टू है, फोर है, सिक्स है या एट है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है, ए पार्ट जो है उसमें लिखा हुआ है थ्री सिक्सटी टू, तो इसके पीछे टू है, तो आप लिखेंगे because unit digit is two it is divisible by two. फिर बी वाला जो है वो डिवाइड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसके पीछे थर्टी वन है। तो हमसे जो क्वेश्चन में पूछा गया है उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर देना है। Which of the following number are divisible by two. हमें ये बताना है कौन कौन से नंबर डिविजिबल हैं। तो हम लिखेंगे three sixty two is divisible by two, seven thirty one is not divisible by two. साथ में रीज़न भी आपने दे देना है, जो डिविजिबल होंगे सिर्फ उनका। सी वाला it is not divisible by two, D जो है वो डिविजिबल है because unit digit is six. ये जो रूल आपको बताया है वो भी आपने कॉपी में साथ के साथ लिख लेना है कि the number with unit place zero two four six eight are divisible by two, ये रूल भी आपको लिख लेना है। फिर नेक्स्ट है ई, ई में है टू वन सेवन, तो इसमें हम लिखेंगे it is not divisible by two. Next F जो है वो डिविजिबल है because unit place is two. फिर नेक्स्ट भी सेम यही आंसर देना है और नेक्स्ट वाले में भी यही, it is divisible by two because unit digit is eight. Next question है डिविजिबल बाय थ्री। अब थ्री का divisibility चेक जो है वो रूल है कि सम ऑफ डिजिट, ये आपने लिखना है सम ऑफ डिजिट डिविजिबल होना चाहिए थ्री से। तो रूल क्या बनेगा, if the sum of digits of the given number is divisible by three then the number is also divisible by three. तो हमें क्या करना है इस सम में, हमें जो भी हमारा सम होगा उसका सम ऑफ डिजिट कर देना है। जैसे यहाँ पे टू थ्री वन है तो two plus three plus one, two three five और वन सिक्स, तो सिक्स जो है वो थ्री के टेबल में आता है, तो इसलिए ये नंबर भी थ्री से डिविजिबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर आप देखें तो सम ऑफ डिजिट क्या बनेगा, three plus four plus three. तो आपने कॉपी में लिखना है sum of digit is equal to three plus four plus three, तो three four seven seven three ten, तो ये जो है वो थ्री के टेबल में नहीं आता है, इसलिए हम लिखेंगे three forty three is not divisible by three. Next question में भी सेम इसी प्रकार eight plus six plus one, तो कितना बन जाएगा, सिक्सटीन फोर फिफ्टीन बन जाएगा ये। तो ये जो है थ्री की टेबल में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है seven plus eight plus three, seven three ten और एट एटीन, तो एटीन भी थ्री की टेबल में आता है, इसलिए ये नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। ऐसे ही आपने लास्ट वाले दोनों का चेक करना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है डिविजिबल बाय फोर। अब फोर के डिविजिबिलिटी चेक के लिए कोई जो रूल है हमारा वो है कि last two digit, last two digit जो हैं वो डिविजिबल होने चाहिए फोर से। अगर लास्ट के दो नंबर फोर से डिविजिबल हैं तो पूरा नंबर भी हमारा फोर से डिवाइड हो जाएगा। तो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है वन थर्टी टू, तो इसके लास्ट के दो डिजिट जो हैं वो सिर्फ थर्टी टू हमें लेना है और इसको डिवाइड करके देखना है फोर पे, तो फोर एट जा थर्टी टू। अब यहाँ से हमें पता चला कि ये फोर से डिवाइड हो जाता है थर्टी टू, तो हम आंसर देंगे one thirty two is also divisible by four. Next seventy two है, तो इसका अगर आप करके देखें तो फोर वन जा फोर, बच गए थ्री थर्टी टू, तो फिर से फोर एट जा थर्टी टू, तो ये भी डिवाइड हो जाता है, तो इसलिए इसका भी आंसर देंगे divisible by four. Next question में लास्ट दो डिजिट जो है वो है एटी टू, तो इसको अगर हम फोर से देखें फोर टू जा एट, ऊपर से आया टू, अब आगे कैंसिल नहीं हो रहा है, तो हम जो है इसका आंसर देंगे it is not divisible by four. Next के लिए लास्ट दो डिजिट जो है वो है थर्टी सिक्स, तो इसको अगर आप देखें फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो गया, तो हम आंसर देंगे twelve thirty six is divisible by four. Next question में भी सेम फोर्टी वन है, तो इसको फोर से डिवाइड करके देखना है आपने, वन तो ये फोर और ऊपर से आया वन, आगे ये कैंसिल नहीं होता, तो हम लिखेंगे it is not divisible by four. Next के लिए ट्वेल्व, लास्ट दो डिजिट देखनी है सिर्फ फोर के लिए आपने, अगर लास्ट के दो डिजिट पूरे पूरे डिवाइड होते हैं तो पूरा नंबर भी हो जाएगा, तो इसलिए फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये पूरा पूरा कैंसिल हो रहा है, तो इसका मतलब it is divisible by four. तो ये था फोर का डिविजिबिलिटी रूल, जो कि अगर हम डेफिनेशन लिखना चाहें तो वो कैसे लिखेंगे, if the last two digit of a number is divisible by four then the given number is also divisible by four. Last question है डिविजिबल बाय फाइव, तो इसका सिंपल रूल है टू की तरह, जिसके पीछे ज़ीरो या फिर फाइव होगा वही नंबर फाइव से डिविजिबल होता है, इसके अलावा कोई भी नहीं होगा। तो इसमें हमें ये सिर्फ यही चेक करना है किसके पीछे ज़ीरो है या फाइव है। जैसे ए है तो it is divisible by five because unit digit is five. Next B, it is also divisible by five. C, it is not divisible by five. D, it is not divisible by five. It is divisible by five. It is divisible by five. ऐसे ही नेक्स्ट भी जी पार्ट में भी it is divisible by five. Same for H, but I is not divisible by five because unit digit is not zero, sorry neither zero not five. तो ये थी आपकी एक्सरसाइज टू ई, जिसमें हमने डिविजिबिलिटी रूल सीखे हैं टू, थ्री, फोर एंड फाइव के लिए।